इंडिया गठबंधन बना लिया, वो खिचड़ी बना रख रहे हैं।
ये को मौका देना हो आपको मोदी के अलावा विपक्ष में किसको मौका देंगे?
नहीं जी, हम तो बिल्कुल किसी को ना देंगे, ये तो बेच खाएंगे देश को। भारत तो हमारा गौरवशाली इतिहास है भारत का, भारत ही होना चाहिए हर जगह।
अभी वो है गठबंधन, अभी लठबंधन होगा उसके बाद चौबीस में तो उनको।
अलायंस बना है, यही यही दिखा रहा है कि इसका मतलब बीजेपी मजबूत है, तभी वो लोग अलायंस बनाकर आ रहे हैं।
कोई एक चेहरा जो मोदी जी के सामने आएगा, विपक्ष का कोई एक नाम?
कोई है ही नहीं है भैया, कोई नहीं है।
राहुल गांधी।
सारे सारे चोर हैं।
जनता के दिल में मोदी जी हैं, योगी जी हैं।
मेरे को लगता है राहुल जी बेरोजगार सबसे ज़्यादा है। देखिए, भारत तो भारत शुरू से ही रहा है, भारतवर्ष रहा है, हिंदुस्तान रहा है। इंडिया के बीच में आई के बीच में डॉट लगा रखा है, एन के बीच में डॉट लगा रखा है, डी के बीच में डॉट लगा रखा है, अगेन I के बीच में लगा रखा है, फिर ए के उसमें लगा रखा है। तो हमें तो लगता है उसकी पार्टी इंडिया है।
हम जगह।
2024 में चुनाव है लोकसभा का, प्रधानमंत्री का, क्या होने वाला है, किसको जिता कर ला रहे हैं 2024 में?
हाँ जी, मोदी जी को।
मोदी जी को।
हाँ, मोदी जी आ रहे हैं।
मोदी जी क्यों, कारण?
मोदी जी काम कर रहे हैं, बेहतरीन काम कर रहे हैं, जनता उन्हें पसंद करती है।
हम्म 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 क्या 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 काम कर रहे हैं मोदी जी?
अभी आपका चंद्रयान, चंद्रयान के लिए इसरो के लिए बजट पास कर रहे हैं। कोई कर रहा था अभी तक? पहले भी तो नेता थे, इस तरह के कोई काम नहीं कर रहा था।
अच्छा,
आपकी रोड देख लो, हाईवेज देख लो, एक्सप्रेस वे देख लो, कितना बढ़िया काम चल रहा है।
हम्म
आप कहीं पे भी चले जाओ।
हम्म एक तरीके से राहुल गांधी को भी प्रमोट किया जा रहा है कि राहुल गांधी 24 में हो सकते हैं उम्मीदवार।
अरे उम्मीदवार तो उनका समझ में नहीं आ रहा है कौन है।
हाँ।
इंडिया गठबंधन बना लिया, वो खिचड़ी बना रख रहे हैं।
कैसे बड़े बड़े नाम है, अखिलेश, नीतीश, ममता, केजरीवाल, उद्धव।
वो अपने में बड़े नाम है ना, उससे मेरा भी नाम मैं कह दूं बड़ा नाम हो, मनोज पांडे बहुत बड़ा नाम है।
हम्म हम्म
सब अपने से बोल रहे हैं वो कि मैं बड़ा हूँ, वो बड़े हैं।
हम्म
केजरीवाल अपने में बड़े हैं।
ये को मौका देना हो आपको मोदी के अलावा विपक्ष में किसको मौका देंगे?
नहीं जी, हम तो बिल्कुल किसी को ना देंगे, ये तो बेच खाएंगे देश को।
जी ट्वेंटी का डिनर इनविटेशन पर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की जगह पर अब लिख दिया गया है प्रेसिडेंट ऑफ भारत, क्या सही है ये?
हाँ बिल्कुल सही है जी।
कैसे सही है?
क्यों नहीं सही आप बताओ? भारत अगर लिख दिया तो क्या गलत कर दिया?
तो आपको इंडिया नाम नहीं चाहिए क्या?
इंडिया, इंडिया भी चाहिए, लेकिन आप अगर आप पढ़े लिखे होगे, समझते होगे, इंडिया नाम कैसे पड़ा था?
हाँ जी, हाँ,
ये अंग्रेजों का दिया हुआ नाम था।
अच्छा।
और क्यों कहते थे इंडिया? जो वो हमें समझते थे असभ्य हैं हम।
अच्छा
आप डिक्शनरी उठा के देख लोगे ना ऑक्सफोर्ड, उसमें इंडिया का मतलब समझ में आ जाएगा आपको।
अच्छा, आप समझाइए थोड़ा।
वो इंडिया का मतलब वो असभ्य, हमें असभ्य समझते थे कि हमें तो कुछ पता ही नहीं है, इस वजह से वो इंडिया बोलते थे, इंडिया।
भारत तो हमारा गौरवशाली इतिहास है भारत का। भारत ही होना चाहिए हर जगह।
2024 में चुनाव होने वाले हैं, लोकसभा का इलेक्शन है, क्या लग रहा है किसका इस बार मजबूत है पलड़ा?
भैया पलड़ा तो पूरा योगी जी और मोदी जी का ही, उसके अलावा कोई आ नहीं सकता यहाँ पे।
क्यों नहीं आ सकता?
क्योंकि उन्होंने जो काम करा है ना, वो देश के हितों को ध्यान रखते हुए काम करा उन्होंने, ठीक है।
हाँ। हम्म हम्म
और रही बात, उन्होंने कभी अपना पर्सनल फ़ायदा नहीं देखा, हमेशा देश को फर्स्ट प्रायोरिटी दी उन्होंने।
हम्म।
तो मेरे हिसाब से तो वही आएंगे।
कोई एक चेहरा जो मोदी जी के सामने आएगा, विपक्ष का कोई एक नाम?
कोई है ही नहीं है, कोई है ही नहीं है भैया, कोई नहीं है। सारे सारे चोर हैं, सारे चोर हैं, सब चोर हैं भैया, सब अपने घर की देखते हैं, किसी को देश की पड़ी नहीं है।
राहुल गांधी, राहुल गांधी, अखिलेश यादव,
किसी हमारा समृद्ध रहेगा सब कुछ, अगर देश सही सलामत रहेगा तो हम भी अपना कमा खा लेंगे।
क्या मनमोहन सिंह के टाइम में देश समृद्ध नहीं था क्या भाई साहब?
हाँ ना भाई साहब, सबको पता है क्या था, मनमोहन सिंह बैठे रहते थे, सोनिया गांधी डिसीजन लेती थी पीछे से।
तो कह रहे कि हम मोहब्बत का दुकान खोलेंगे आएंगे तो नफरत है।
बोला था उन्होंने, बहुत सारी दुकानें खोली उन्होंने, सबको पता है।
गठबंधन है, इंडिया नाम से बनाया हुआ है, इस पर कोई एक नेता जो मोदी के सामने खड़ा हो सकता है, मोदी को टक्कर दे सकता है?
अगर आपको कोई लगता है तो आप उसका नाम बताइए।
नहीं नहीं, मैं तो बताऊंगा, आप बताइए, आप जनता है, मैं जनता के पास आया हूँ।
अगर आपको कोई अच्छा नाम लगता है तो आप बताइए, फिर मैं आपको उसके एवज़ में जवाब देता हूँ।
भाई तमाम राज्यों के मुख्यमंत्री हैं, नीतीश कुमार पुराने मुख्यमंत्री, ममता बनर्जी हैं, उसमें अरविंद केजरीवाल जो हैं कट्टर ईमानदार बताते हैं।
मुख्यमंत्री का तो अभी है मुख्यमंत्री।
आ, केजरीवाल जी, केजरीवाल केजरीवाल जो आने से पहले काफ़ी सारे झूठ के प्लान के पुल बना रखे थे, वो उसके सामने जनता के सामने दिल्ली में है, ठीक है।
हैं? केजरीवाल। हम्म।
उसको वो दे सकता है जिसको फ्री की बिजली और फ्री का पानी चाहिए होता है। हमें फ्री की बिजली फ्री का पानी नहीं चाहिए, इसलिए हमें वो पसंद नहीं है।
राहुल तो कह रहे हैं कि हम मोहब्बत का दुकान खोलेंगे, बहुत नफरत है देश में, हिंदू मुस्लिम ज़्यादा हो रहा है, काम बेरोजगार नहीं है।
बेरोजगार, मेरे को लगता है राहुल जी बेरोजगार सबसे ज़्यादा है कि हिंदुस्तान में रहने के बाद भी बाहर देश में जाते हैं और जहाँ पर रहते हैं, जहाँ पे खाते हैं, जहाँ पे पीते हैं, और जिसको कहते हैं मोहब्बत की दुकान में चला रहा हूँ, बाहर जाके हमारे देश की बाहर जाके बुराई करते हैं।
कहाँ है? एक मामला आ गया है इंडिया और भारत। अब जो जी ट्वेंटी के लिए डिनर इनविटेशन पर प्रेसिडेंट ऑफ भारत लिख दिया गया, इस पर विपक्षियों को नाराजगी है।
देखिए, भारत तो भारत शुरू से ही रहा है, भारतवर्ष रहा है, हिंदुस्तान रहा है।
हाँ।
अब इंडिया कौन छोड़ के गया, एक बार उनसे पूछना पड़ेगा। और जो उन्होंने अपनी पार्टी का नाम इंडिया लगा लिया है, इंडिया के बीच में आई के बीच में डॉट लगा रखा है, एन के बीच में डॉट लगा रखा है, डी के बीच में डॉट लगा रखा है, अगेन I के बीच में लगा रखा है, फिर ए के उसमें लगा रखा है, तो हमें तो लगता है उसकी पार्टी इंडिया है।
2024 में किसको मौका देंगे आप?
मैं तो मोदी को दूंगा।
मोदी को मौका देंगे।
जी।
मोदी को क्यों देंगे?
मोदी को इसलिए दूंगा कि उन्होंने देश को ग्रो किया है, देश को आगे बढ़ाया है, उनको मतलब कि किसी में भेदभाव नहीं किया है कि ये मतलब कि मुस्लिम है, ये मतलब कि हिंदू है, सबको एक साथ लेके उनको विकास किया है और हिंदुत्व को काफ़ी अच्छा ग्रोथ किया है।
हाँ। हाँ। ठीक है, ग्रोथ किया है। आपके हिसाब से 24 में कौन आएगा?
मोदी जी।
मोदी। मोदी क्यों?
मोदी जी अच्छे काम कर रहे हैं इसलिए आएंगे।
क्या क्या अच्छा काम किया मोदी जी ने? प्लीज आप पीछे आ जाइए, पीछे आ जाइए, आ जाइए।
सारे काम अच्छे कर रहे हैं। सड़कें देखो कितनी अच्छी नोएडा के अंदर, क्या पूरे इंडिया के अंदर देखो सड़कें।
हम्म
और राम मंदिर देखो, धारा 370 मोदी जी ने हटवाई, सारे काम मोदी जी कर रहे हैं।
हम्म, हाँ।
और क्या है बताओ?
बाकी जो अलायंस बना है I N D I A का,
उसमें कुछ नहीं होगा, वो तो कब से बन रहा है। अभी देखो, अभी वो है गठबंधन, अभी लठबंधन होगा उसके बाद चौबीस में तो उनको अभी कुछ कुर्सी कौन, अभी सब्र कहेंगे मुझे दे दे भैया, मुझे दे दे, वो कहेगा मैं बनूंगा प्रधानमंत्री को कोई चेहरा है उनके पास?
हाँ।
चेहरा तो होना
इतने इतने सारे तो नाम है, राहुल गांधी हैं, ममता बनर्जी, अरविंद केजरीवाल, नीतीश कुमार, इतने सारे नाम तो हैं।
अभी केजरीवाल अभी कुछ दिन पहले कितना शोर मचाता था, वो चोर है ये चोर है, अब सब भाई हो गए उसके। वो तो अखिलेश को, राहुल गांधी को, सबको बोलता था क्या वो चोर है, अब चोर है, अब सब अच्छे हो गए।
हम्म। जनता के दिल में कौन है?
जनता के दिल में मोदी जी हैं, योगी जी हैं,
क्या कोई विकल्प नहीं होगा? क्या मोदी के सामने कोई ऐसा नेता नहीं जो टक्कर दे सकता है?
कोई नहीं, कोई कोई नहीं टक्कर देगा कोई भी।
माहौल तो वही है जिसने काम किया है, सरकार ने काम किया हुआ है और सरकार की उम्मीद है वो आएगी।
कौन सरकार आएगी?
जो एग्जिस्टिंग सरकार है, मोदी की सरकार है, उसने काम किया हुआ है, दिख भी रहा है और हमें ऐसे लीडर की ज़रूरत भी है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो पूरी उम्मीद है 2024 में बीजेपी ही अपनी फुल मेजोरिटी से आएगी।
हम्म। फुल मेजोरिटी से आएगी, पूरा भरोसा है आपको?
हाँ जी, बिल्कुल आएगी, पूरा भरोसा है, यकीन है और यकीन मोदी के काम पर है।
हाँ, हाँ। बाकी जो अलायंस बना हुआ है 2024 को?
वो अलायंस तो कितना भी बनता रहा है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
हाँ।
अलायंस बना है, यही यही दिखा रहा है कि इसका मतलब बीजेपी मजबूत है, तभी वो लोग अलायंस बनाकर आ रहे हैं।